इस प्रोजेक्ट से आप लोग इनवॉइस ऑटोमेटिकली जनरेट कर सकते हो। लाइक यहाँ पे आप लोगों को कस्टमर सेलेक्ट करना है कि किस कस्टमर का आप लोग इनवॉइस चाहते हो, प्लस यहाँ पे कौन कौन से प्रोडक्ट है। लाइक यहाँ पे आप लोग मल्टीपल जो प्रोडक्ट्स है वो सेलेक्ट कर सकते हो। लाइक मैंने यहाँ पे दो प्रोडक्ट सेलेक्ट किया, उसके बाद उस प्रोडक्ट की कितनी क्वांटिटी कोई यूजर लाइक परचेज कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मान लो मैंने इसको दो कर दिया, इसको वन ही रहने दिया। उसका जनरेट इनवॉइस पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके पास एक पीडीएफ फॉर्मेट में एक इनवॉइस जनरेट हो जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हो। सो ये आपका जनरेट हो चुका है। अब आप यदि इसको डाउनलोड करना चाहते हो तो यहीं से डाउनलोड भी कर सकते हो, प्लस आपके सिस्टम में ऑटोमेटिकली ये डाउनलोड भी हो गया होगा। यहाँ पे देखो इनवॉइस फोर के नाम से हमारे यहाँ सिस्टम में ये डाउनलोड हो चुका है। सो यहाँ पे आप देखो सबसे पहले इनवॉइस आएगा, उसके बाद आपके कंपनी का लोगो और यहाँ पे कंपनी के जो भी एड्रेस होंगे वो आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे कस्टमर्स की डिटेल आ जाएगी। यहाँ पे देखो कोई भी मोबाइल नंबर हमने करेक्ट नहीं डाला, ना ही ईमेल, ये सभी ऐसे ही हमने डेटा ले रखा है। और उसके बाद यहाँ पे देखो प्रोडक्ट, उसका डिस्क्रिप्शन है, क्वान्टिटी कितने क्वान्टिटी में उसको परचेज किया गया है, उसका करंट जो वैल्यू है लाइक यूनिट प्राइस कितनी है एक प्रोडक्ट की, और उसको हमने टोटल लाइक मल्टीप्लाई करके यहाँ पे टोटल डाला है, उसका टोटल कितना प्राइस हुआ उसको हमने यहाँ पे शो कर दिया है प्लस करके। सो इस टाइप का आपका Python का ये प्रोजेक्ट होने वाला है जिसके अंदर आप लोग इस टाइप की इनवॉइसेस जनरेट कर सकते हो। हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे Dev Duniya चैनल पे स्वागत है। गाइस आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कैसे आप लोग Invoice Generator बना सकते हो यूजिंग Python. प्लस यहाँ पे हम लोग यूज करने वाले Streamlit for the G U I, और यहाँ पे हम लोग यूज करेंगे पीडीएफ के लिए एफ पी डी एफ जो लाइब्रेरी है Python की उसको, और प्लस हम लोग जब जी यू आई पे शो करेंगे अपने पीडीएफ को, उसके लिए हम लोग यूज करेंगे बेस सिक्सटी फोर लाइब्रेरी। और पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कैसे आप लोग ऑनलाइन वोटिंग सिस्टम बना सकते हैं यूजिंग Python. यदि आपने इन वीडियोज़ को नहीं देखा, अभी हम देखो Python के बहुत सारे प्रोजेक्ट बना रहे हैं, यदि आप लोग इन प्रोजेक्ट को नहीं देख रहे हो तो प्लीज़ हमारे चैनल पे जाइए और इन प्रोजेक्ट को ज़रूर देखिए। इसमें हमने बहुत सारी चीज़ें बता रखी है Python के, और उनके बिहाफ पे हमने इस प्रोजेक्ट को बनाया हुआ है। सो, चलिए इस प्रोजेक्ट को हम लोग स्टार्ट करते हैं। सो, मैं यहाँ पे अपने विजुअल स्टूडियो कोड पे आ चुका हूँ और यहाँ पे हमारे पास तीन चार फाइलें हैं। सबसे पहले तो कंपनी का लोगो, इस टाइप से आपको एक लोगो ले लेना है, ये हमारे चैनल का लोगो है। उसके बाद यहाँ पे लाइक सबसे पहले तो मैं कस्टमर्स का डिटेल दिखला देता हूँ कि कस्टमर की डिटेल किस टाइप की है। यहाँ पे हमारे पास है एक फोल्डर जो कि इनवॉइस सिस्टम के नाम से, उसके अंदर हमने सभी फाइलों को ऐड कर रखा है। आप ही को, आपको भी ऐसे ही कुछ ऐड कर लेना है। सो यहाँ पे हमारे पास है सबसे पहले कस्टमर की आईडी जो कि one two three four five six दिया हुआ है, ये हमारे कस्टमर की आईडी है। उसके बाद हमारे पास कस्टमर का नाम like Rohan, Jaswant, Vijay and Dhananjay and Pratap के नाम से। उसके बाद एड्रेसेस, लाइक यहाँ पे उसके एड्रेसेस हैं उन कस्टमर के, मोबाइल नेम और प्लस ईमेल है यहाँ पे सभी कस्टमर के। प्लस हमारे कंपनी में कौन-कौन से प्रोडक्ट अवेलेबल है उनकी यहाँ पे लिस्टिंग दी हुई है। सबसे पहले तो प्रोडक्ट की आईडी है, लाइक यहाँ पे देख सकते हो वन टू थ्री, फिर उसके बाद प्रोडक्ट का नाम। सो यहाँ पे देखो मोबाइल एस ट्वेंटी फोर, उसके बाद यहाँ पे डिस्क्रिप्शन हमने यहाँ पे डिस्क्राइब कर रखा है उसको। उसके बाद प्राइस कितनी है उस चीज़ की, ओके। सो इस टाइप से आप लोगों के पास एक products dot C S V और एक है आपके पास customer dot C S V. इन दोनों फाइलों को हम लोग यूज करेंगे अपने invoice automatic automation dot P Y के अंदर।
सो, आपको कुछ लाइब्रेरीज इंपोर्ट कर लेनी है। सबसे पहले तो आपको स्ट्रीमलिट को इंपोर्ट करना है फॉर जी यू आई, उसके बाद है पैंडास, उसके सो दैट कि आप लोग प्रोडक्ट जो कस्टमर प्लस प्रोडक्ट है उसको लोड कर सके और सी एस वी आप लोगों का जो भी है उसको रीड कर सको। उसके बाद आपके पास एफ पी डी एफ और बेस सिक्सटी फोर, मैं इन सभी को इंपोर्ट करके आपको शो करता हूँ। सो गाइस, हमने इन सभी फाइलों को इंपोर्ट कर लिया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले तो लोड करवा लेना कस्टमर का डेटा प्लस प्रोडक्ट का डेटा। उसके लिए आपको यहाँ पे दो वेरिएबल बनाना है। एक तो आपको यहाँ पे कस्टमर्स के नाम से एक वेरिएबल बना लेना है जिसके अंदर आप लोगों को लिखना है P D read C S V, क्योंकि हमारे पास एक सी एस वी दी हुई है और उस सी एस वी का जो नाम है यहाँ पे आप लोगों को एंटर कर लेना चाहिए कि यहाँ पे customers dot C S V. Second number पे आप लोगों को बनाना प्रोडक्ट्स के नाम से, लाइक इसके अंदर हमारा जो प्रोडक्ट्स दिया हुआ है वो है यहाँ पे P D dot again read C S V आपको राइट करना है और यहाँ पे सी एस वी का नाम। सो हमारा दोनों जो डेटा है वो लोड हो चुका है। अब आपको क्या करना है, लाइक स्ट्रीमलिट का जी यू आई क्रिएट करना सबसे पहले। तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पे लिखना है एस टी डॉट टाइटल, क्योंकि हम लोग यहाँ पे टाइटल पास करने वाले हैं, और उस टाइटल के अंदर आप लोग यहाँ पे पास कर दो Invoice automation System. उसके बाद है हमारे पास लाइक साइड बार का हेडर आएगा, लाइक जो मैं आपको एक बार शो करता हूँ इस चीज़ को, ये कैसे शो हो रहा है। सो यहाँ पे आना आप लोगों को, यहाँ पे रन करने के लिए आपको लिखना है स्ट्रीमलिट रन रन और यहाँ पे आपके फाइल का नाम आ जाएगा, लाइक हमारे पास है invoice automation dot P Y. अभी देखो रन हो रहा है। सो ये देखो ये हमारे पास आ गया Invoice automation System और साइड बार मतलब यहाँ पे जो आएगा और वहाँ पे क्या होगा header, like select customer product और प्रोडक्ट्स, कस्टमर और प्रोडक्ट्स को हम लोग हम लोगों को सिलेक्ट करवाना है, तो उसका भी एक हेड, लाइक हेडर आना चाहिए। तो हम लोग लिखेंगे S T dot side bar, क्योंकि हमारा साइड बार का होने वाला है और उसका हेडर हम लोग यहाँ पे राइट करने वाले हैं। हेडर के अंदर हमारे पास आएगा कि सिलेक्ट कस्टमर एंड प्रोडक्ट्स। यहाँ से यूजर क्या कर सकता है, प्रोडक्ट और कस्टमर और प्रोडक्ट जो है सिलेक्ट कर सकता है। सो, सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, सबसे पहले तो हम लोग कस्टमर को सिलेक्ट करवाने वाले हैं। तो उसके लिए आप लोगों को सबसे पहले जो कस्टमर्स आपने लाइक डेटा फ्रेम बनाया हुआ ऊपर के साइड में, उसके अंदर से कस्टमर का नाम चाहिए होगा, क्योंकि उसी चीज़ को हम लोग यहाँ पे पास करने वाले हैं। सो, यहाँ पे आप लोगों को लिखना है कस्टमर नेम्स, सभी नेम्स हमें लिस्ट में चाहिए होगा। कस्टमर्स के अंदर से हमें चाहिए यहाँ पे कस्टमर का नाम और यहाँ पे टू लिस्ट लगा के इस टाइप से पास कर देनी, क्योंकि लिस्टिंग में हमें चाहिए होगा। उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सिलेक्ट बॉक्स बनवाना बनाना है, जिसके अंदर आप लोग पास कर दोगे कस्टमर्स के नेम्स को। सो गाइस, आपने यहाँ पे क्या किया, एक बॉक्स बना जिसके अंदर आपने सभी कस्टमर का नाम है उसके अंदर पास कर दिया। अब आपको उस कस्टमर के नाम के बिहाफ पे आपको कस्टमर की आईडी चाहिए होगा। सो गाइस, उसके अंदर क्या करना है, आपको कस्टमर्स का जो डेटा फ्रेम है उसके अंदर मैच करवा लेना सिलेक्टेड कस्टमर।
सो भाई इससे क्या होगा कि आपके जो कस्टमर का कस्टमर नेम जो डेटा फ्रेम में है उससे मैच करवा के हमें कस्टमर की आईडी चाहिए, तो आपको इसको इस टाइप से करके कंट्रोल से सेव करना है और वापस चलना है यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट आर जब आप लोग यहाँ पे करोगे तो आप लोगों को कुछ इस टाइप का मिल जाएगा लाइक इनवॉइस सिस्टम। उसके बाद आपके पास साइड बार में आ जाएगा सेलेक्ट कस्टमर और प्रोडक्ट। सबसे पहले हमारे पास कस्टमर, कस्टमर का यहाँ पे आपको नाम शो हो जाएगा, सभी कस्टमर। इसके अंदर आप लोग सिंगल कस्टमर को सिलेक्ट कर सकते हो। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, लाइक अभी तक हमने कस्टमर्स का जो नाम है उसको सिलेक्ट कर लिया और उस, उसके भी यहाँ पे हमें आईडी मिल गई है। अब हम लोग प्रोडक्ट को लाइक बनाने वाले हैं, तो सेम टू सेम जैसे आपने ऊपर बनाया इसी टाइप का ही होगा, बट इसके अंदर हम लोग मल्टी सिलेक्शन यूज करने वाले हैं क्योंकि हम लोग मल्टीपल प्रोडक्ट को सिलेक्ट करेंगे। तो हम लोग एक लाइक वेरिएबल बनाएंगे कस्टमर प्रोडक्ट्स नेम के नाम से, और जिसके अंदर से हम लोगों को मिल जाएगा यहाँ पे प्रोडक्ट्स का नाम, प्रोडक्ट नेम, जो कि हमें लिस्टिंग के फॉर्मेट में चाहिए होगी क्योंकि हम लोग इस चीज़ को पास करेंगे मल्टी सेलेक्ट बॉक्स में। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे एक और वेरिएबल बनाना, लाइक सेलेक्ट कस्टमर था तो हम लोग यहाँ पे बनाएंगे सेलेक्ट प्रोडक्ट्स, क्योंकि हम लोग मल्टीपल प्रोडक्ट को बना सेलेक्ट करवाने वाले हैं। तो उसी टाइप से जैसे आपने ऊपर का साइड बार बनाना है और यहाँ पे आप लोगों को मल्टी सेलेक्ट को यूज करके और इसके अंदर सबसे पहले प्रोडक्ट नेम को आपको यहाँ पे पास कर देना है। ओके, आपने यहाँ पे प्रोडक्ट नेम पास कर दिया। अब आपको उसके बिहाफ पे लाइक जो भी प्रोडक्ट नेम यूजर सेलेक्ट करेगा उसके बिहाफ पे आपको उसकी आईडी चाहिए होगी। आईडी के लिए क्या करवाना पड़ेगा, जो आपका प्रोडक्ट्स जो आपका डेटा फ्रेम है उसके नेम के बिहाफ पे ही आपको उसकी आईडी चाहिए होगी लिस्ट के फॉर्मेट में। सो हम लोग उसको भी सिलेक्ट करवा लेते हैं। सो गाइस हमने यहाँ पे क्या किया, प्रोडक्ट नेम के भी यहाँ पे उसकी आईडी को भी यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। अब आप दोबारा ये कंट्रोल शिफ्ट आर कीजिए और यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा इसकी आईडीज़। यहाँ पे देखो इसकी आईडी यहाँ पे आपको मिल चुकी है, आप लोग यहाँ पे मल्टीपल प्रोडक्ट को सिलेक्ट कर सकते हो। ओके, सो हमारा ये दोनों सिलेक्शन का बन चुका है। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, लाइक नीचे इसके भी यहाँ पे लाइक आपने इसको सिलेक्ट कर लिया तो वहाँ पे क्वांटिटी भी सिलेक्ट करने का आना चाहिए। तो हम लोग क्वांटिटी को बनाने वाले हैं कि यूजर जो है उसको क्वांटिटी भी सिलेक्ट कर सके। सो उसके लिए आपको एक क्वांटिटीज नाम का लिस्ट बनाना पड़ेगा और उसके बाद उसके अंदर हम लोग क्या करने वाले हैं, लाइक सेलेक्ट प्रोडक्ट्स जो होगा उसके भी यहाँ पे हम लोग एक लूप चलाएंगे और क्वांटिटीज़ को इंक्रीज करते रहेंगे। ठीक है, सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबसे पहले तो एक लिस्ट बनाते हैं क्वांटिटीज़ के नाम से, और उस लिस्ट के अंदर अब हम लोग क्या करना है, सबसे पहले तो लूप एक चलाएंगे for product in selected products, like जो जो यूजर सेलेक्ट करेगा उन सभी प्रोडक्ट्स के ऊपर हमें क्या करना है, उसकी क्वांटिटीज़ बनानी है। सो यहाँ पे लिखना आपको एक वेरिएबल बनाना पड़ेगा क्वांटिटी के नाम से। सो, आपको यहाँ पे क्वांटिटी ऑफ किस प्रोडक्ट का क्वांटिटी सेलेक्ट करना वो चीज़ आना चाहिए, और जो मीन वैल्यू होगा लाइक मिनिमम कितना यूजर सेलेक्ट कर सकता है वो होगा आपका वन, और मैक्स वैल्यू कितना यूजर को शो होना चाहिए वो यहाँ पे पास कर देना आपको। मैक्स वैल्यू हम लोग हंड्रेड तक जो यूजर वो सेलेक्ट कर सके, और उसके बाद आपके पास यहाँ पे कितना लाइक वैल्यू शो होना चाहिए, तो यहाँ पे वैल्यू जो है वन होगा शुरुआत में। ठीक है, शुरुआत में जो वैल्यू वन सेलेक्ट लाइक शो होना चाहिए। ठीक है, सो इस टाइप से आपको यहाँ पे पास कर लेना। लाइक हमने सबसे पहले क्या किया, यहाँ पे एफ स्ट्रिंग के अंदर हमने क्वांटिटी ऑफ प्रोडक्ट पास किया, जिसके अंदर मिनिमम वैल्यू हमने वन पास किया है। उसके बाद मैक्स वैल्यू जो हमने पास किया उसका हंड्रेड पास कर दिया और जो वैल्यू पास किया इसको वन पास कर दिया है। और यहाँ पे देखो एक कॉमा का मिस्टेक है, कॉमा आपको बाहर लगाना है, ठीक है। कंट्रोलर से आप आपको सेव कीजिए, वापस आइए और यहाँ पे क्या करना है, आपको क्वांटिटीज़ को बार बार अपेंड करते रहना है इसके अंदर। सो अपेंड क्या करना है, क्वांटिटी जो भी यूजर सेलेक्ट करेगा उसकी क्वांटिटी को अपेंड कर देना क्वांटिटीज़ के अंदर। आपको इस चीज़ को कंट्रोल से सेव करना है। अब आप दोबारा आइए, यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट आर जब आप प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे कि जब भी हम लोग यहाँ पे प्रोडक्ट सेलेक्ट करेंगे, लाइक वन सेलेक्ट किया हमने तो उसकी क्वांटिटी भी आ रहा है, ठीक है। यदि आप दो कलर सेलेक्ट करोगे तो दूसरा दूसरे की जो क्वांटिटी उसको भी आप लोग यहाँ पे इंक्रीज कर सकते हो। सो यहाँ तक आपको आई होप समझ में आ गया होगा। अब हम लोग एक साइड बार बटन बनाएंगे जिसके यहाँ पे ही हमारा जो जनरेट इनवॉइस होगा उसको कॉल करने वाले हैं उस फंक्शन को, ठीक है। सो यहाँ पे हमारे पास एक साइड बार बटन होगी जिसका नाम होगा जनरेट इनवॉइस। तो उसके ऊपर जब भी यूजर लाइक क्लिक करेगा, सो साइड बार के अंदर हमारे पास एक बटन हम लोग देने वाले हैं और उसका जो टेक्स्ट होगा वो होगा जनरेट इनवॉइस। सो जब भी यूज़र इसके ऊपर क्लिक करेगा, सो हमें क्या करवाना है, सबसे पहले तो आपको मैच करवा लेने की जो प्रोडक्ट की आईडी है और जो क्वांटिटी सेलेक्ट किया गया क्या वो इक्वल टू है कि नहीं है। यदि इक्वल टू नहीं होगा तो हमें एक एरर शो करना आना पड़ेगा, like mismatch between select products and quantities, और उसको शो कर देंगे। यदि मैच कर जाता है तो हमें क्या करना है, एक फंक्शन बनाएंगे जनरेट इनवॉइस के नाम से और उसको कॉल करेंगे। सो, यहाँ पे हमने एरर मैसेज शो कर दिया। यदि वो मैच नहीं करते हैं, लाइक प्रोडक्ट आईडी और जो क्वांटिटी है उसकी लेंथ यदि मैच नहीं करती है तो वो मैसेज शो हो जाएगा। और यहाँ पे अब आप लोगों को एल्स कंडीशन में क्या करना है, एक फाइल नेम के नाम से हम लोग बनाएंगे एक वेरिएबल जिसके अंदर हमारा एक जनरेट फंक्शन होगा, ठीक है, जनरेट इनवॉइस के नाम से उसको कॉल करेंगे और उसके अंदर हम अपनी वैल्यूज़ पास कर देंगे। कौन कौन सी, तो कस्टमर आईडी पास करेंगे और सेकंड नंबर पे हम लोग पास करने वाले हैं प्रोडक्ट आईडीज़, लाइक कितने प्रोडक्ट उन्होंने उसकी आईडीज़ क्या क्या है वो चीज़ और क्वांटिटीज़ क्या क्या है वो चीज़ यहाँ पे आप लोगों को पास कर देनी है। इसको पास कर देना। उसके बाद अब आप लोग मान लो यहाँ पे फाइल नेम आपको मिल जाती है, एक फाइल के नाम पे क्या मिलेगा, एक पीडीएफ फाइल मिलेगी आपको यहाँ पे फाइल नेम के अंदर। उसको क्या करवाना है, यहाँ पे लाइक फाइल नेम के बाद उसके बाद आपको आप इफ़ कंडीशन डालनी है। इफ़ यदि फाइल नेम उसको मिल जाती है तो वहाँ पे हमें क्या करवाना है कि उसको डाउनलोड करवा लेना है अपने सिस्टम के अंदर। तो यहाँ पे आपको लिखना है विद ओपन और यहाँ पे आपको पास कर देना है। सबसे पहले तो फाइल करना, फाइल नेम जो भी फाइल वहाँ से आएगी उस चीज़ को पास करना है, किस फॉर्मेट में आपको लाइक रीड करना है वो चीज़ आपको यहाँ पे पास कर देना है। और उसके बाद है हमारे पास यहाँ पे हम लोग एफ के ज़रिए इसको यूज करेंगे। सो आपको यहाँ पे एक S T dot download button बना लेना है, डाउनलोड बटन, और उसके अंदर हम लोग पास करने वाले हैं। सबसे पहले तो लेबल क्या होना चाहिए, डाउनलोड इनवॉइस। लेबल हमारा डाउनलोड इनवॉइस होगा और डेटा जो होगा, डेटा के नाम पे हमारा एफ होगा, वो हमारा डेटा होगा। और यहाँ पे है file name equal to file name आपको पास कर देनी है, क्योंकि इसके अंदर फाइल नेम जो है इस टाइप से पास करते हैं। सो अब आपको यहाँ पे फाइल नेम पास कर देनी है।
ओके, और लास्ट में आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में चाहिए तो आपको मेम पास कर देनी है और इसके अंदर आपको एप्लीकेशन और यहाँ पे पीडीएफ को पास कर देना है, ठीक है। सो इस टाइप से आप लोग कर सकते हो, इसको स्ट्रिंग के फॉर्मेट में पास करनी है। ओके, सो यहाँ से आप लोग क्या कर सकते हो, इसको डाउनलोड कर सकते हो। जो भी फाइल होगी उस चीज़ को हम लोग यहाँ पे डाउनलोड करेंगे विद में, ठीक है। उसके बाद लास्ट में हमने क्या करवाना है, उस चीज़ को ओपन करके भी शो करना है। लाइक जो भी हमारे पास जन, जनरेट इनवॉइस से आएगा उस चीज़, उसी पीडीएफ को हम लोग उसी जी यू आई पे ओपन करना चाहते हैं। तो वहाँ पे हम लोग यूज करेंगे बेस सिक्सटी फोर मॉड्यूल जो Python का है, ठीक है, वहाँ पे शो करने के लिए। सो, उसके लिए भी आपको दोबारा विद ओपन करवा लेना है अपनी फाइल को। इसको ओपन करवाने के बाद अब आपको यहाँ पे क्या करवाना है, सबसे पहले तो बेस सिक्सटी फोर को यहाँ पे उसका एक तरीके से ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेना। तो मैं यहाँ पे आपको दिखला देता हूँ कैसे करना है। ओके, सो हमने बेस सिक्सटी फोर जो पीडीएफ है उसका एक तरीके से ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया। अब हम लोग क्या करवाने वाले हैं, यहाँ पे इस चीज़ को क्रिएट करने के बाद अब आपको यहाँ पे लिखना है पीडीएफ डिस्प्ले के नाम से एक वेरिएबल बना लेना है, जिसके अंदर हम लोग बेसिकली अपने पीडीएफ को डिस्प्ले करवाएंगे। सो मैं आपको इस चीज़ को करके शो करता हूँ। सो गाइस हमारी जो फाइल है यहाँ से ओपन हो जाएगी, लाइक जो जी यू आई होगा वहीं पे हमारी फाइल जो है यहीं से ओपन हो जाएगी। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, सबसे पहले तो जनरेट इनवॉइस को क्रिएट करेंगे। उससे पहले हम लोग क्या करेंगे, जो जो हमने सेलेक्ट किया है प्रोडक्ट को उसको हम लोग चाहते हैं कि वहीं पर प्रिंट भी करना है। लाइक जो जी यू आई होगा उसके लास्ट में जब हमारी इनवॉइस शो होगी ना, उसके लास्ट में हम लोग उस चीज़ को प्रिंट करवाएंगे सिलेक्टेड कस्टमर और प्रोडक्ट को। सो आपको यहाँ पे लिखना है एस टी डॉट राइट, इसके अंदर आप लोगों को पास कर देना सबसे पहले तो एफ स्ट्रिंग के फॉर्मेट में, और इसके अंदर आपको कस्ट-, सिलेक्टेड जो कस्टमर होंगे उसको पास कर देना। जितने भी कस्टमर होंगे वो यहाँ पे आ जाएंगे आपके। और सेकंड नंबर पे आपका लाइक प्रोडक्ट को आपको यहाँ पे प्रिंट करवा लेना है। यहाँ पे आपका सिलेक्टेड प्रोडक्ट्स और इसके ऊपर लूप चलाना पड़ेगा, वो इसलिए क्योंकि आप लोग बहुत सारे प्रोडक्ट यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे हर एक प्रोडक्ट के ऊपर लूप चलाना पड़ेगा। और उसके भी यहाँ पे अब आप लोगों को यहाँ पे लगाना है एस टी डॉट राइट और यहीं पे आप लोगों को पास कर देना है एफ स्ट्रिंग के फॉर्मेट में उन प्रोडक्ट्स को जो जो आप लोग यहाँ पे शो करवाना चाहते हो। अब आपको इस चीज़ को कंट्रोल ऐसे सेव कर लेना है। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, जनरेट इनवॉइस को क्रिएट करेंगे, जिसके अंदर हमने पास किया कस्टमर की आईडी, प्रोडक्ट्स और एक क्वांटिटीज़। सबसे पहले तो मैं इसको अगर रन करके शो करूं, सो अब आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे पास कुछ इस टाइप का आ रहा है, लाइक रोहन, जसवंत, उसके बाद प्रोडक्ट आ सकता है, ठीक है। और यहाँ पे देखो ये प्रिंट हो रहा है सिलेक्टेड कस्टमर, कौन कौन सा आपने प्रोडक्ट लाइक सेलेक्ट किया है प्रोडक्ट और कौन किस कस्टमर के भी यहाँ पे उस प्रोडक्ट को सिलेक्ट कर रहे हो, ये चीज़ आपको प्रिंट होगा। उसके जब भी आप जनरेट इनवॉइस पे क्लिक करोगे तो आपको इस फंक्शन को क्रिएट करना है, जनरेट इनवॉइस को, और आपको एक लाइक पीडीएफ क्रिएट करके वो दे देगा वो फंक्शन। सो हम लोग इस चीज़ को क्या करते हैं, कंट्रोल सी से इस फंक्शन को कॉपी करते हैं और ऊपर चलते हैं और इस चीज़ को हम लोग यहाँ पे क्रिएट करने वाले हैं, जहाँ पे हमने अपने डेटा को लोड किया था। लोड कर, करने के बाद इसके अंदर हम लोग अपने लाइक कंपनी का इन्फॉर्मेशन डालेंगे। सबसे पहले तो पीडीएफ का एक पेज बनाएंगे और उस पेज के बिहाफ पे ही हमारे कंपनी का इन्फॉर्मेशन होगी, कस्टमर की इन्फॉर्मेशन होगी उसके बाद लास्ट में हमारे पास होगा टोटल अमाउंट कितना होगा और उस चीज़ को हम लोग इस पीडीएफ के फॉर्मेट में उस चीज़ को शो करेंगे। सो, यहाँ पे आपको लिखना डिफाइन और जो भी फंक्शन का नाम है वो चीज़ ऐड कर देना, प्लस जो जो चीज़ें आपने वहाँ से पास किया उस चीज़ को यहाँ पे एक्सेस कर लेना है। और यहाँ पे हम लोग एक वेरिएबल बनाएंगे कस्टमर के नाम से, जिसके अंदर हम लोग लाइक जो भी आपके कस्टमर की आईडी आ रही है ना, उस आईडी के बिहाफ पे ही आपको उस कस्टमर की डिटेल चाहिए होगी। सो, मैं यहाँ पे पास करता हूँ कस्टमर्स। अब यहाँ पे आपको क्या करना, लाइक कस्टमर के आईडी के बिहाफ पे आपको उस कस्टमर की डिटेल चाहिए, तो आपको यहाँ पे पास करना कस्टमर आईडी और डॉट लगा देना लास्ट में, और यहाँ पे और आई लॉक पास करके आप लोग उसकी डिटेल जो है वो फाइंड कर सकते हो। ठीक है, आपको यहाँ पे कस्टमर की डिटेल यहाँ पे कस्टमर के अंदर आ गई है। अब आप लोग क्या कर सकते हो, सिलेक्टेड जो प्रोडक्ट है उसका भी सेम टू सेम ऐसे ही क्रिएट कर सकते हो। प्रोडक्ट की आईडी, उस आईडी की लाइक जो भी प्रोडक्ट की आईडी होगी उसके बिहाफ पे हमें चाहिए नंबर के फॉर्मेट में लाइक प्रोडक्ट की आईडी। ओके, अब आप इसको कंट्रोल से सेव कर लीजिए और वापस चलते हैं। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पे लेंथ लेंगे, दोबारा हम लोग चेक कर लेते हैं कि जो सिलेक्टेड प्रोडक्ट आया है प्लस क्वांटिटीज है क्या वो इक्वल है कि नहीं है। तो आपको यहाँ पे लिखना है इफ़ लेंथ, जो लेंथ किस चीज़ का, सिलेक्टेड प्रोडक्ट का, नॉट इक्वल टू, यहाँ पे आपको दोबारा लेंथ प्रिंट करना है और यहाँ पे हमें चाहिए बेसिकली क्वांटिटीज़ का, जो हमने यहाँ पे एक्सेस कर रहे हैं हम लोग इस क्वांटिटीज़ का, इसका लेंथ यदि इक्वल नहीं होता है तो आपको दोबारा सेम टू सेम जो आपने नीचे एरर मैसेज शो किया था ना, इस चीज़ को, इसी चीज़ को हम लोग दोबारा वहाँ पे शो कर देंगे। एरर होने के बाद आपको रिटर्न कर देना नन, सो दैट कि वो कुछ भी वहाँ पे प्रिंट ना करे। अच्छा, यदि मान लो एरर नहीं आता है तो आपको क्या करना है यहाँ पे, उसके बाद अब आपको मेन जो काम है वो चालू होता है आपका। यहाँ पे आपको एफ पी डी एफ जो है उसका F P D F like P D F create करना है और उस पी डी एफ के अंदर आपको एक ऐड करना है पेज। ठीक है, सो हम लोग ऐड, ऐड जो पेज है उस फंक्शन को कॉल करके और एक पेज को ऐड कर लेंगे। अच्छा, इस पेज को ऐड करने के बाद अब आपको क्या करना है, सबसे पहले तो कंपनी की इन्फॉर्मेशन डालनी है इस पेज में। सो उस चीज़ को आप लोग कैसे कर सकते हो, आपको सिंपल यहाँ पे पीडीएफ लिखना है सेट। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे फॉन्ट को सेट करना पड़ता है। सो यहाँ पे सेट फॉन्ट जो फंक्शन है उसको हम लोग कॉल करेंगे। सेट फॉन्ट आपने कॉल कर लिया, उसके बाद अब आपको सबसे पहले लाइक फॉन्ट का नाम क्या होना चाहिए, क्या पास कर रहे हो फॉन्ट का नाम, हमने यहाँ पे एरियल पास किया हुआ है, आप लोग कुछ भी पास कर सकते हो जो अदर नेम है उनको भी। और यहाँ पे आपको बी पास करके उसका साइज़ कितना है वो आपको यहाँ पे राइट कर लेनी है। साइज़ इक्वल टू हमने यहाँ पे थर्टी पास किया है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे सबसे पहले शो करेंगे इनवॉइस को, इसलिए हमने इसको थर्टी रखा हुआ है। सो उसके बाद आपको यहाँ पे दोबारा P D F, P D F dot cell, आप जो भी आप काम करोगे ना वो सेल के बिहाफ पे ही काम करना होता है। सो यहाँ पे टू हंड्रेड आपको पास करना है और यहाँ पे आपको टेन पास कर लेनी है टी एक्स टी एक कॉमा लगाने के बाद आपको यहाँ पे जो टेक्स्ट होगा उसको पास करना, T X T equal to क्या होना चाहिए यहाँ पे इनवॉइस। दोबारा कॉमा लगाना है और यहाँ पे I N पास करके इक्वल टू ट्रू, अलाइन आपको यहाँ पे कर देना सेंटर, मतलब सी, ठीक है, ओके। सो आपने बेसिकली इनवॉइस पास कर दिया है। अब आपको इमेज को यहाँ पे लाना है तो आपको पीडीएफ डॉट यहाँ पे इमेज फंक्शन को कॉल कर लेना है। आपको सभी फंक्शंस इसके अंदर दिए हुए हैं, जो एफ पीडीएफ है उसके अंदर जितने भी फंक्शन होते हैं ना वो सभी दिए हुए हैं। अब आपको यहाँ पे जो आपके कंपनी का लाइक पीएनजी का जो नेम होगा उसको यहाँ पे पास करना। तो हमारे, हमारे पीएनजी का नाम है कंपनी लोगो के नाम से है, लोगो डॉट पीएनजी, ठीक है। ये है हमारे लाइक इमेज का नाम, वो आपको पास करना है और कहाँ पे इसको लाइक रखना है। सो मैंने यहाँ पे पहले से ही कोऑर्डिनेट्स लाइक राइट कर रखे थे, y equal to twenty five position पे रखना है इस चीज़ को, और लास्ट में आपको इसकी विथ भी पास कर देनी जो कि हमारे पास थर्टी। सो इसकी विथ जो होगी आपके पास थर्टी मिल जाएगी। अब आप इसको क्या कर सकते हो, लाइक जब भी आप एक चीज़ का आप ध्यान देना, लाइक मैंने यहाँ पे सबसे पहले इनवॉइस लिखा है प्लस यहाँ पे कंपनी, तो इन दोनों का जो साइज आ रहा है, लाइक जो टेक्स्ट का साइज होगा वो हमारे पास आ जाएगा थर्टी। यदि आप लोग दोबारा टेक्स्ट इसके अंदर ऐड करोगे तो आपको दोबारा इस चीज़ को सेट करवाना पड़ेगा और जितनी भी चीज़ें आप लोग लिखोगे वो बेसिकली उसका जो साइज़ होगा वो थर्टी होगा। लाइक कोई टेक्स्ट जो है उसको बड़ा लिखना चाहते हो तो आप लोगों को दोबारा इस चीज़ को सेट करवाना पड़ेगा उसके फॉन्ट को, लाइक वहाँ पे थर्टी की जगह आप लोग फोर्टी फाइव लिख सकते हो और दोबारा आप लोगों को सेम टू सेम उस लाइक यहाँ पे सेल के भी यहाँ पे उस चीज़ को पास करना पड़ेगा। सो, मैं क्या करता हूँ, कंपनी की जितनी इन्फॉर्मेशन है प्लस कस्टमर की जितनी इन्फॉर्मेशन है उस चीज़ को यहाँ पे राइट करके आपको शो कर देता हूँ। लास्ट में आपको मैं समझा दूंगा, वरना हमारी वीडियो जो होगी बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। सो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमने यहाँ पे क्या किया हुआ है, लोगो जो कंपनी का लोगो था यहाँ तक मैंने आपको बताया था कि इसका जो विथ है कैसे हमने सेटअप किया और इनवॉइस का जो लाइक टेक्स्ट का साइज़ था वो कैसे हमने सेटअप कर लिया। उसके बाद जब भी आप नया टेक्स्ट इसके अंदर ऐड करोगे तो उसका आपको फ़ॉन्ट का जो साइज है सेव करना पड़ेगा। सो आप यहाँ पे देखो हमने यहाँ पे पीडीएफ सेट फ़ॉन्ट को दोबारा कॉल, इस बार हमने यहाँ पे ट्वेल्व रखा हुआ है जो कि है Dev Duniya प्राइवेट लिमिटेड। और उसके बाद है इसका लाइक जो एड्रेस है उस चीज़ का प्लस पिन कोड और ईमेल तक, यहाँ तक क्या रहेगा जो सेट रहेगा फ़ॉन्ट का साइज़ वो ट्वेल्व रहेगा। उसके बाद हमने एक स्पेस ऐड किया, स्पेस ऐड करने के बाद हमने दोबारा सेट किया फ़ॉन्ट की साइज़ एज ए ट्वेंटी। मैं इस चीज़ को शो करता हूँ आपको पीडीएफ में। सो आप यहाँ पे देखो, सो इनवॉइस जिसकी जो साइज़ थी लाइक टेक्स्ट की साइज़ वो थर्टी थी, उसके बाद हमने इनका जो टेक्स्ट का साइज़ किया वो सेट कर दिया था ट्वेल्व पे। आपको मैं यहाँ पे शो करूँ तो ये रहा। और उसके बाद हमने इतना कुछ काम किया इसके भी यहाँ पे, इस फ़ॉन्ट के भी यहाँ पे। उसके बाद हम चाहते हैं दोबारा फ़ॉन्ट की साइज़ को सेट करने के लिए, लाइक यहाँ पे सबसे पहले हमने एक स्पेस प्रिंट किया, उसके बाद कस्टमर डिटेल का जो फ़ॉन्ट की साइज़ होगी वो आपकी होगी ट्वेंटी, और उसके बाद दोबारा हमने एक स्पेस प्रिंट किया जो कि ये है स्पेस आपका। उसके बाद इसकी जो साइज़ की साइज़ होगा लाइक इन टेक्स्ट की, और उसका भी ट्वेल्व होगा सेम टू सेम, यहाँ पे हमने पास कर रखा है सेम कंडीशन, ओके।
सो, यहाँ पे आप लोग कस्टमर कस्टमर के अंदर से कस्टमर का नाम ये सब कुछ आप लोग यहाँ पे फैच कर रहे हो। उसके बाद मैं आपको दिख रहा हूँ कि इनवॉइस टेबल हेडर्स आ रहा है। सो, ये क्या है, ये चीज़ है, ये चीज़ है। यहाँ पे देखो प्रोडक्ट जो हेडर है वो चीज़ आ रहा है कि प्रोडक्ट आ रहा है, उसका डिस्क्रिप्शन, क्वांटिटी और टोटल आ रहा है, ठीक है। यह है एक टेबल के फॉर्मेट में दे देगा इस टाइप का डेटा। और उसके बाद लाइक आपने टेबल का हेडर तो क्रिएट कर दिया, उसके बाद उसकी वैल्यूज़ को भी आपको एडअप करना है। यहाँ पे आपने यहाँ पे फ़ॉन्ट की साइज़ जो है ट्वेल्व रखा हुआ है। उसके बाद आप लोग एक लूप चला रहे हो सो that कि आपका हर एक प्रोडक्ट जो है इस टेबल के अंदर आ जाए। सो, उस और उस लूप के अंदर सबसे पहले हमने क्वांटिटी लिया कि इस लाइक जो आपने प्रोडक्ट सेलेक्ट किया है उसकी कितनी क्वांटिटी आपने सेलेक्ट कर रखा है, ठीक है। उसके बिहाफ पे हम लोग उस प्राइस को मल्टीप्लाई करेंगे, जो गिवन प्राइस होगा उसको मल्टीप्लाई कर देंगे with quantity of that product जो आपने सेलेक्ट किया हुआ है। सो, उसको हमने टोटल में ऐड कर दिया। उसके बाद यहाँ पे product name, description same to same, उसके बाद आपने यहाँ पे क्वांटिटी ऐड कर दिया और प्राइस ऐड किया हमने। और उसके बाद यहाँ पे लाइन टोटल जो है टोटल के अंदर उसकी प्राइस आ जाएगी, उसको हमने यहाँ पे पास कर दिया है। और ये चीज़ करने के बाद लास्ट में हमने क्या किया है, जो आपका लाइक ये चीज़ क्रिएट हो चुका है, उसके बाद हमने एक स्पेस ऐड किया है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये है स्पेस आपका। उसके बाद हमने यहाँ पे टोटल अमाउंट को यहाँ पे प्रिंट कर दिया और लास्ट में हमने एक फाइल रिटर्न किया है जिसके अंदर हमने फाइल का नाम जो है इनवॉइस और कस्टमर की जो आईडी होगी वो चीज़ क्रिएट करने के बाद आपको पीडीएफ डॉट लास्ट में आउटपुट और उसको फाइल नेम पास करके रिटर्न कर दिया हमने। फाइल नेम कहाँ पे आ, ये रिटर्न हुआ है आपका यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे फाइल नेम आ जाएगा। उसके बाद हमने इस चीज़ के बारे में आपको बता दिया था ऑलरेडी कि ये कैसे काम कर रहा है। अब आपको कंट्रोल ऐसे सेव करना है, वापस चलना है और मैं यहाँ पे शो करूँ। सो यहाँ पे देखो रोहन और हमने कस्टमर जो है सेलेक्ट किया है रोहन फर्स्ट वाला, और यहाँ पे टेब टैबलेट्स को हमने सेलेक्ट किया है। उसके बाद जनरेट इनवॉइस पे जब आप क्लिक करोगे तो आप देखोगे कि यहाँ से आप लोग इनवॉइस को जनरेट कर लिया आप लोग, ठीक है। लास्ट में आपको कुछ इस टाइप का वैल्यूज भी प्रिंट हो रहा है, क्या क्या आपने सेलेक्ट किया हुआ है। और यदि आप लोग इसको डाउनलोड करना चाहते हो तो सिंपल डाउनलोड बटन पे आपको क्लिक करना है, यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। बट ये ऑलरेडी डाउनलोड हो चुका होगा क्योंकि जब भी आप जनरेट इनवॉइस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो हमारे पास कस्टमर वन जो है उसका जो पीडीएफ वो डाउनलोड हो चुका है। अब मैं यहाँ पे कस्टमर टू को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे हम लोग कुछ और प्रोडक्ट ऐड करते हैं और इस प्रोडक्ट को हम लोग चाहते हैं सेवन प्रोडक्ट जनरेट करना आपको सिंपल, और नीचे आना, आप नीचे देखो यहाँ पे टोटल प्राइसिंग हुई है उसकी, ठीक है, फाइव थाउजेंड नाइन्टी डॉलर। और यहाँ पे देखो सेकंड जो यूज लाइक कस्टमर है उसका भी पीडीएफ डाउनलोड हो चुका है पहले से ही। और आप लोग चाहो तो यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो और यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। बट जब भी आप जनरेट इनवॉइस पे क्लिक करोगे तो आ, उस यूज़र का पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा आपके सिस्टम में। सो आज के वीडियो में मैंने आपको बताया कि कैसे आप लोग Python और स्ट्रीमलिट प्लस एफपीडीएफ को यूज करके आप लोग Invoice Automation System बना सकते हो। यदि आपको हमारा प्रोजेक्ट पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि आपको ये कोड चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने अपने गिटहब का लिंक दे रखा है, आप लोग वहाँ से जाकर और इस कोड को डाउनलोड करके अपने सिस्टम में रन कर सकते हो। प्लस इस कोड को आप लोग अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हो। मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।